नमस्कार, NewsClick में आपका स्वागत है। बिहार और bengal दंगों की आग में जल रहे हैं। लगातार कई लोगों की जान और माल को नुकसान पहुंचा है। bengal में कई मौतें भी हुई हैं। इन्हीं सब मुद्दों पर चर्चा करने के लिए उर्मिलेश एक बार फिर से हमारे साथ मौजूद हैं। उर्मिलेश, NewsClick में आपका स्वागत है। पिछले एक हफ्ते के अंदर आठ से ज़्यादा ज़िले जो हैं बिहार में वो दंगों की आग में जल रहे हैं। बहुत सारी जान माल को नुकसान पहुंचा है। bengal के हालात जो देखने को मिल रहे हैं रामनवमी के बाद से शस्त्र के साथ कई सारे प्रोसेशंस निकाले गए और इवन जो रूलिंग पार्टी है टीएमसी, उसके लोगों ने भी उसमें पार्टिसिपेट किया। 2019 जो है वो दरवाज़ा खटखटा रहा है। ये दर्शा क्या रहा है? क्या ये 2019 की तैयारी चल रही है?
मैं इसको इसलिए सिर्फ दंगा नहीं कहूँगा क्योंकि दंगे में कई बार होता है कि बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं और उसको बाद में राजनीतिक रूप दिया जाता है, लेकिन ये तो पूरी तरह राजनीतिक है, शुरू ही राजनीति से हो रहा है। देखिए, बिहार का अगर आप देखें हाल के दिनों में जो भी हुआ है, आ, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि बिहार में दंगा पहले नहीं हुआ, हमारे बिहार में पहले भी हो चुका है दंगा। भागलपुर का दंगा बहुत बड़ा था, बिहार शरीफ का दंगा बहुत था। तो लेकिन ये जो दंगे हो रहे हैं ये बिल्कुल राजनीतिक लोगों द्वारा, राजनीतिक षड्यंत्र के तहत, राजनीतिक एजेंडे के तहत हो रहे हैं। भागलपुर में सबसे पहले क्या हुआ? भागलपुर में हुआ है कि वहाँ पर जो वहाँ के बड़े नेता हैं, जो इस बार बक्सर से चुनाव लड़कर केंद्र में मंत्री बने हैं, अश्विनी चौबे, उनके बेटी की बेटे की अगुवाई में अरिजीत शाश्वत नाम का लड़का जो BJP के लिए काम कर रहा है, जाहिर है वह उनकी विरासत संभालेगा, उसके नेतृत्व में जुलूस निकाला गया और उस जुलूस को कोई परमिशन नहीं थी और परमिशन के बगैर जुलूस 15 किलोमीटर की यात्रा तय करता है और उस दरमियान फसाद होता है, दंगा होता है, दुकानें जलाई जाती हैं, लोगों को मारा पीटा जाता है, ये सब कुछ होता है। इतने दिन हो गए, आज तक उसकी गिरफ्तारी नहीं हुई। अब मुझे बड़ा दिलचस्प लगा, मैं जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय के शिक्षक, छात्र और उनके समर्थक, उन्होंने जुलूस निकाला दिल्ली में, तो दिल्ली पुलिस ने उन पर लाठीचार्ज किया, पानी का छिड़काव किया, वाटर कैनन, और क्या कहा, राइट लाइक सिचुएशन पैदा हो गई थी, यानी दंगे जैसी स्थिति पैदा हो गई थी, इसलिए पुलिस को यह करना पड़ा। और वहां दंगा हो रहा था भागलपुर में, उन पर कोई कार्रवाई नहीं, आज तक गिरफ्तारी नहीं है। औरंगाबाद में क्या हुआ? औरंगाबाद में वहां के एमपी लोकसभा मेंबर सुशील सिंह, वो स्वयं मौजूद रहे हैं उस जुलूस में, जिस जुलूस के बाद वहां पर उपद्रव हुआ। फिर वो कहते हैं कि क्रिया की प्रतिक्रिया होगी ही। इसके बाद आप देखिए नवादा, औरंगाबाद से आ जाइए, नवादा जो कल घटना घटी है, नवादा में वहाँ के एमपी कौन हैं? श्री गिरिराज सिंह जी। गिरिराज सिंह केंद्रीय मंत्री हैं। वो हर व्यक्ति को कहते हैं जो असहमत है उनसे या उनकी सरकार से कि पाकिस्तान भेज देंगे।
पाकिस्तान चले जाइए।
तो ये लोग जो हैं, अच्छा मुजफ्फरपुर, मुजफ्फरपुर में भी दंगा हुआ। अब ये अजीब संजोग है कि कुछ ही दिन पहले फरवरी महीने में जो RSS के चीफ हैं mohan bhagwat जी, वहाँ पर गए और तमाम बिहार के उन्हीं इलाकों में जो नॉर्थ बिहार के इलाके हैं जहाँ इस समय दंगे चल रहे हैं या चले हैं पहले, वहाँ पर वो आ, उन्होंने प्रशिक्षण और शिविर, कार्यकर्ता शिविर वगैरह को एड्रेस किया। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आ, किसी भी संगठन को या दल को आ, शिविर लगाने का अधिकार नहीं है या कार्यकर्ता सम्मेलन करने का अधिकार नहीं है, लेकिन ये एक संयोग तो नहीं है कि उनके जाने के कुछ ही समय बाद आ, ये जो आ, जो दंगे हो भड़क उठे वो इतनी तेज़ी से आए हैं। तो मुझे लगता है कि ये 2019 की तैयारी के तहत ये हो रहा है। bengal का जो मामला है जिसके बारे में आपने जिक्र किया, देखिए bengal में तो स्वयं वहाँ के बंगला अखबारों में भी और वहाँ के लोकल अखबारों में भी छपा कि कई जगह जो जुलूस निकाले गए trinamool congress के लोग जुलूस निकाल रहे हैं और बाद में जब दंगा हो जाता है तो वो कहते हैं कि हमें मालूम नहीं था कि इसमें BJP के लोग इतनी ज़्यादा तादाद में हैं और वो हमारे नारे नहीं लगा रहे हैं बल्कि BJP के नारे लगा रहे हैं। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है कि trinamool congress के नेता, उनके सामाजिक आधार और BJP के सामाजिक आधार या BJP के संभावित सामाजिक आधार में कोई फ़र्क नहीं रह गया है, खासकर उन इलाकों में। तो ये एक बड़ा ख़तरनाक जो खेल हो रहा है इस देश के साथ कि जहां अनेक पॉलिटिकल पार्टीज, अनेक सियासी जमातें जो हैं वो आपस में उनके जो कार्यकर्ता या उनके जो नेता हैं स्थानीय स्तर के, वो एक तरह से लगता है कि कन्वर्ज कर गए हैं, मिल गए हैं एक जगह।
bengal से शुरू करते हैं कि bengal का एक इतिहास रहा है, चाहे उन्नीस सौ चौरासी के दंगे हों या उन्नीस सौ बानवे के दंगे हों, bengal तक वो नहीं पहुंच पाए थे। वहाँ वामपंथ की जो सरकार थी, लेफ्ट फ्रंट की, उन्होंने एक बहुत महत्वपूर्ण योगदान इसमें निभाया। पर अगर अब देखें तो एक ममता बनर्जी की तरफ से भी एक माइनॉरिटी अपीजमेंट का भी एक जो सिलसिला है वो देखने को लगातार मिल रहा है। क्या जो ज़मीनी मुद्दे हैं वो ख़त्म हो गए हैं? क्योंकि आपके खुद के कार्यकर्ता रामनवमी में जा रहे हैं शस्त्र लेके और साथ में जुलूस निकाल रहे हैं, क्योंकि उन्हें डर है कि कहीं वही जैसे आपने कहा कि वो वोट बैंक भाजपा ना लेके चले जाए।
हर जगह ऐसा देखा जा रहा है कि जो रियल इश्यूज़ हैं आवाम के, जो समाज के, उनको राजनीतिक दल उठाने की कोशिश उस तरह से नहीं कर रहे हैं, बल्कि इमोटिव जो इश्यूज़ हैं उनको, अब धर्म का जैसे मामला है, मैं किसी भी व्यक्ति, एक नागरिक के नाते मैं समझता हूँ कि धर्म की आज़ादी सबको है भारत में और होनी भी चाहिए। आ, लेकिन धर्म क्या बताता है, धर्म क्या है? क्या झूठ बोलना, क्या पूरे समाज में गलत बयानी, अफवाहों के आधार पर चीज़ों को सत्य, सच के रूप में स्थापित करना, क्या ये धर्म है? क्या धर्म कत्लेआम करना है? अब देखिए, यहीं पर दिल्ली में जो एक लड़का यहाँ दूसरी बिरादरी में वो शादी कर रहा था और उसकी हत्या कर दी गई, और सक्सेना साहब जो उसके पिता थे, उनका एक ही बच्चा था, उन्होंने क्या कहा?
उन्होंने कहा कि मैं कभी नहीं चाहता मेरा बेटा चला गया कि किसी भी तरह से आ, हमारे समाज में इसको लेकर दंगे फसाद हों।
और वहीं और वहीं bengal में इमाम कहते हैं,
ये ये धर्म है। इमाम इमाम साहब जो वहाँ के हैं आ, आ, जी जी तो वहाँ वो इमाम साहब उनका बेटा चला गया उसकी हत्या कर दी गई और इमाम साहब भी वही बात कह रहे हैं।
आसनसोल।
तो धर्म ये है, धर्म के बारे में बरसों से जो एक धारणा प्रसारित की गई है, प्रचारित की गई है, हमारे ज़्यादातर राजनीतिक दल उस धारणा के शिकार हैं या उस गलत सोच के शिकार हैं कि हम अगर कोई उपद्रव कर रहा है धर्म के नाम पर तो न बोलें, क्योंकि इससे हमारा वोट बैंक कम हो जाएगा। I think ये जो राजनीति है हमारे समाज की, इसने सबसे बंटाधार किया है हमारे लोकतंत्र का, हमारे संविधान का, हमारी भावी पीढ़ियों के साथ। इसीलिए जेन्युइन जो इश्यूज हैं, जनता के असल इश्यूज हैं, वो असल में मुद्दा नहीं बन पा रहे हैं। लेकिन आप आज का दौर देखिए, मुझे तो इसमें भी बड़ा खेल लगता है कि इस वक्त देश के नौजवानों का एक बड़ा हिस्सा बेरोज़गारी को लेकर, एजुकेशन को बचाने के लिए कि उसको अच्छी शिक्षा मिलती रहे या जो शिक्षा है उससे भी बेहतर हो, इसके लिए आवाज़ उठा रहा था सड़कों पर, और पूरे देश में बेरोज़गारी के खिलाफ एक माहौल बन रहा है। हमें लगता है कि कहीं ना कहीं इसको काउंटर करने के लिए 2019 के चुनाव की तैयारी तो है ही है, लेकिन एक जो जनाक्रोश है, किसान देखिए महाराष्ट्र में उब, उबल रहे थे, उन्होंने सड़क पे आया, वो उनकी मांगें माननी पड़ी सरकार को। मध्य प्रदेश का किसान है, छत्तीसगढ़ का किसान है, हर जगह किसानों में एक अजीब तरह का आक्रोश है जो आंदोलन में तब्दील हो रहा है। उनको कहीं ना कहीं डाइवर्ट करने के लिए ये किया जा रहा है ताकि ताकि असल इश्यूज़ केंद्रीय केंद्रीय न बन जाए सियासत में और चुनाव में परेशानी का सबब न बने। तो एक तरह से दंगों के जरिए या इस तरह का मोबिलाइजेशन जो किया जा रहा है धर्म कर्म के नाम पर, इसके जरिए नौजवानों को बेरोज़गारी से उनका ध्यान हटाया जाए और एक तरह से रोज़गार दिया जाए, रोज़गार विद इन द कोर्ट, कि हम इनको दंगाई बनाएं, हम इनको राक्षस बनाएं। ये कहते हैं कि देवी देवी और देवता राक्षसों से लड़ते थे, लेकिन दरअसल ये हमारे नौजवानों को ही बना रहे हैं इस तरह का कि वो कत्लेआम करें और वो मनुष्यता अपनी खो बैठें, वो मनुष्य न रहें। तो ये एक बहुत बड़ा खतरा है।
ये भाजपा की सरकार आने के बाद लगातार देखने को मिला है कि एक पूरा पैटर्न सा बन गया है। कासगंज में भी अगर देखें तो बिना परमिशन के रैली निकाली जा रही है और वो मुस्लिम बाहुल्य इलाकों से जाती है नारे लगाते हुए। ये पूरा जो पॉलिटिक्स को हिंदुत्वकरण करने की कोशिश चल रही है और हिंदुओं को साथ में हिंदुओं का सशस्त्रीकरण करने का भी एक प्रयास जो है वो संघ परिवार कर रहा है। आपको ये नहीं लगता है कि शायद इसी कारण से जो विपक्ष की पार्टियाँ हैं वो भी कहीं इसी जाल में फंस के वो भी उसी तरीके का जो राजनीति अपनाने का कोशिश कर रही हैं?
बिल्कुल, आप, मैं यही कह रहा हूँ कि भी देखिए, एक ज़माने में समाजवादियों को मैं देखता था उत्तर प्रदेश, बिहार वगैरह में, तो उन लोगों के अंदर इस तरह के प्रतीकों का इस्तेमाल वो नहीं करते थे जो आमतौर पे दूसरी जो जमातें हैं, जनसंघ है या इस तरह के हैं, वो करते थे। आजकल वो लोग भी लाल टीका लगाते हैं, वो वो लोग भी यहाँ धागा बांधते हैं बड़ा बड़ा। तो मेरे को लगता है ये केवल एक एक प्रतीक नहीं है, कहीं ना कहीं उनके अंदर भी चीज़ें बदल रही हैं। आप देखिए कर्मकांड बढ़ रहे हैं, आ, आ, और कर्मकांड जो है धर्म नहीं है, पहली बात यह है। मंदिर मस्जिद के इश्यूज़ को ज़्यादा प्रमुखता दी जा रही है। तो आ, अब हमने जुलूस देखे हैं पहले भी धार्मिक, लेकिन हम लोग जब छोटे थे या जब हम लोग युवा थे तो हमने देखा यूनिवर्सिटी कॉलेज के दिनों में कभी भी धार्मिक जुलूसों में त्रिशूल, तलवार, ये सब लेकर किसी को चलते मैंने कम से कम जीवन में नहीं देखा। लोग दुर्गा पूजा के लिए निकलते थे, दशहरा के दशहरा होता था। मुझे याद है कि मेरी पहली पोस्टिंग एक जर्नलिस्ट के रूप में दिल्ली के बाद बिहार हुई थी। तो जब मैं बिहार वहाँ गया तो दशहरा जो होता था वहाँ पर बिस्मिल्लाह खां साहब आते थे उन दिनों उन दिनों भीमसेन जोशी आते थे। लोगों ने कहना शुरू किया कि जनाब ये पटना में हर्षवर्धन के ज़माने से हो रहा है। तो मुझे बड़ा अजीब सा लगता था कि अच्छा इतनी प्राचीन परंपरा कैसे, लेकिन वो एक हो सकता है मिथ हो, लेकिन लोग इतिहास से जोड़ते थे कि धर्म को और पर्व को कैसे वो मानवीय ढंग से, काव्यात्मक ढंग से, जिंदादिली के साथ मनाते हैं। लेकिन आज क्या हो रहा है, इस वक्त इस बार रामनवमी जब मनाई गई तो आप कल्पना नहीं कर सकते कि बेली रोड पर शस्त्रों के साथ जुलूस निकाला गया, जो पटना का मुख्य मार्ग है। और मुझे बताया गया कि वहाँ के बड़े नेता, मंत्री वहाँ पर बाकायदे वहाँ पर तैनात थे और वहाँ पर सिर नवा रहे थे। और ये मुझे लगता है धर्म नहीं है, ये धर्म विरोधी धारणा है और धर्म के खिलाफ यह एक बड़ा षड्यंत्र है कि उसको इस तरह से अमानवीय कर दिया जाए कि लोग ये समझ लें कि यही धर्म है। तो सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम ये हो रही है कि गलत को सही साबित किया जा रहा है और समाज का जो संजीदा तबका है उसको समझाने में देर इसलिए हो रही है कि उसको बड़े पैमाने पर सच के रूप में स्थापित किया जा रहा है।
नीतीश की बात करते हैं, क्योंकि आपने समाजवादियों की बात की और शुरुआत उन्होंने अपनी कुछ उसी तरह से की थी। नीतीश एकदम शांत और खामोश बैठे हुए हैं इस समय। ये वही बिहार है जहाँ पे लालू आडवाणी की रथ यात्रा रोकते हैं और वो नीतीश के कोलिशन पार्टनर भी थे आज से एक साल पहले तक। आपको ये नहीं लगता है कि ये नीतीश की राजनीतिक पारी का अंत है, क्योंकि इससे एक तरफ भाजपा को फ़ायदा होगा तो दूसरी तरफ लालू जैसी आरजेडी को फ़ायदा होगा। नीतीश की राजनीतिक पारी क्या इधर समाप्त होने की तरफ बढ़ रही है?
जब अगर मैं 94 95 के बाद में देखूं तो मैं हमेशा उनमें एक तरह का राजनीतिक अवसरवाद और जिसमें मूल्यहीनता के स्तर तक जाकर अवसरवादी फैसला लेने वाला एक सियासतदान मैंने उनमें देखा है। आ, कम लोगों को याद होगा कि जब वो लालू प्रसाद यादव से अलग हुए थे तो वो CPIML नाम के एक रेडिकल लेफ्ट, सबसे अपने को ज़्यादा वामपंथी बताने वाले एक ऑर्गेनाइजेशन CPIML के साथ वो जुड़े थे और दोनों चुनाव मिलकर लड़े और कम कम सीटें आई, I think पाँच छः सीटें आई थीं या किसी को सात आई थीं। नीतीश कुमार उन दिनों लेफ्ट और डेमोक्रेटिक की बात करते थे, सेकुलर, लेकिन अचानक कुछ ही महीने के बाद BJP के साथ अलायंस किया, तब उनको ज़्यादा सीटें आईं और वो उनको लगा कि अब हम कुछ कर सकते हैं और फिर सरकार उन्होंने बनाई। फिर वो लगातार समझौता करते रहे BJP से, और BJP से उनका जो समझौता था उसकी बुनियाद क्या थी? उसकी बुनियाद ये थी कि बिहार में कांग्रेस ख़त्म हो रही है और कांग्रेस का जो अपर कास्ट बेस है वो BJP की तरफ शिफ्ट कर रहा है, तो हम अपर कास्ट स्पेस में जाएं, अदरवाइज हम लालू प्रसाद यादव से फाइट आउट नहीं कर सकते। उन्होंने कभी समाजवादी की बात छोड़िए, लोकतांत्रिक एजेंडा भी कभी उन्होंने अपनी सरकार में एग्जीक्यूट नहीं किया, सिवाय कुछ एक आरक्षण के फैसले जो उन्होंने दिए, खासकर महिलाओं को पंचायतों में, अति पिछड़ों को कुछ मैं उन्होंने कुछ किया, वो भी चुनाव की वजह से और अपने उसके लिए। लेकिन नीतीश कुमार ने जो लैंड रिफॉर्म्स का इशू था, वहाँ बिहार का जो बहुत सबसे महत्वपूर्ण इशू था, वहाँ पर जो एजुकेशनल एजुकेशन के क्षेत्र में रिफॉर्म्स का मसला था, कभी उसको तवज्जो नहीं दी, जबकि दो दो कमेटियाँ बनाई। एक कमेटी उन्होंने बंदोपाध्याय की अगुवाई में बनाई और दूसरी कमेटी उन्होंने यहाँ के जो एजुकेशनिस्ट थे दिल्ली के कुछ बड़े, वो वहाँ गए उनकी कमेटी में, तो उन्होंने कभी नहीं किया। इसलिए मुझे लगता है कि इस बार जो BJP के साथ गए हैं, इसके पीछे कोई उनकी निजी समस्या है। मेरा आकलन है कि उनका राजनीतिक दल निकट भविष्य में बड़े पैमाने पर BJP के साथ उनके लोग चले जाएंगे और वो बहुत कम लोग बचेंगे जो उनके पास होंगे, और बिहार इस बीच में जो जहां खड़ा था उससे भी बुरी स्थिति में जा रहा है और ये उनके कार्यकाल में हो रहा है। देखिए, अभी उन्होंने डीजी के रूप में के एस द्विवेदी नाम के एक अधिकारी को बनाया, डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस, जो भागलपुर के कुख्यात दंगे के दौरान जिनकी भूमिका पर गंभीर सवाल उठे थे।
जो भागलपुर,
तो ये सारी चीज़ें बताती हैं कि वहाँ BJP रूल कर रही है और BJP के एजेंडे से नीतीश कुमार पूरी तरह कन्विंस हैं, चाहे जो उनकी मजबूरी हो। तो मुझे लगता है कि बिहार की मौजूदा सरकार बिहार के खिलाफ काम कर रही है, बिहार की आवाम के साथ काम कर रही है, क्योंकि बिहार में सब कुछ होता था लेकिन दंगे जब होते थे तो जनता खड़ी हो जाती थी। इस बार उन्होंने जनता के साथ धोखा किया है, ये बहुत बड़ा गुनाह उनका है राजनीतिक जीवन का।
अगर 2019 को मद्देनज़र रखा जाए तो एक तरफ अंकित सक्सेना के पिता और एक तरफ आसनसोल के इमाम, इनको देख के एक आशा की किरण तो नज़र आती है, पर राजनीतिक दलों को अगर देखा जाए तो वो भी उसी तरीके की राजनीति अपना रही है। तो फिर आगे का रास्ता क्या है? क्योंकि संघ परिवार जो है वो तेज़ी से ये जो दंगे की राजनीति है वो और प्रचार प्रसार करेगा, क्योंकि जब जनता के मुद्दों की बात आती है तो वो पूरी तरह से बैकफुट पे है उस ये मौजूदा सरकार। तो फिर आगे का रास्ता क्या होगा?
देखिए, मैं ये समझता हूँ कि आपने ये दोनों बातें जो की, खासकर इमाम साहब की और सक्सेना साहब की, ये दो इंडिविजुअल नहीं हैं। ये हमारे समाज की जो आवाज़ें हैं, संजीदा आवाज़ें, जो मानवता के पक्ष में हैं, जो डेमोक्रेसी, सेकुलरिज्म, संविधान के पक्ष में हैं, ये उनके लिए उठती आवाज़ें हैं और ये असंख्य हैं, इनकी इनकी गणना नहीं की जा सकती। सवाल असल यही है कि इन आवाज़ों को कैसे एकजुट किया जाए। और आज देखिए बिहार में भी जो कुछ हो रहा है, जब हम बात कर रहे हैं आज शनिवार को, आज शनिवार की शाम पटना में वहाँ के लेखक, वहाँ के बुद्धिजीवी, कलाकार एक कैंडल मार्च कर रहे हैं। फिर चार तारीख को वो बड़े पैमाने पर शांति मार्च कर रहे हैं। तो लोग प्रतिरोध की जो शक्तियाँ हैं वो हर जगह हैं और मुझे लगता है कि ज़रूरत इस बात की है कि जो बड़ी राजनीतिक शक्तियाँ हैं, जो संविधान के पक्ष में अपने को बताती हैं, जो जो सेकुलरिज्म के पक्ष में बताती हैं, उनको यूनाइट होना चाहिए बड़े पैमाने पर, उनकी उन्हें अपनी सक्रियता बढ़ानी चाहिए। क्योंकि देखिए ये ये भी चुनाव के दम पर ही आए हैं नरेंद्र मोदी जी की सरकार चुनाव लड़ कर आए हैं। जैसे एक, एक ज़माने में आपको याद होगा जब जर्मनी में हिटलर आए थे, वो भी संविधान सम्मत ढंग से चुनाव लड़कर आए थे और उन्होंने कुछ ही दिनों के अंदर जिस तरह का हाल वहाँ पर पैदा किया, पहले यहूदियों, वामपंथियों पर अटैक शुरू हुए और वहाँ भी एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस पर अटैक शुरू हुए, लेकिन उतना प्रतिरोध नहीं हुआ बुद्धिजीवियों की तरफ से, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस की तरफ से। लेकिन यहाँ विरोध हो रहा है, जेएनयू के लोग सड़क पर हैं, दिल्ली यूनिवर्सिटी के लोग हैं, आप जहाँ भी जाइए नौजवानों की एक बड़ी तादाद सड़कों पर उतर के आ रही है। ये मुझे लगता है कि हमें आश्वस्त करती है कि शायद जर्मनी ने 1933, 1934, 39 के दौर में जो कुछ झेला, उतनी स्थिति ख़राब हमारी नहीं है। फासिज्म कदम ताल कर रहा है तो उसके खिलाफ लड़ने के लिए जो आवाज़ें हैं, जो चेतना है, वो भी कदम ताल कर रही है। इसलिए मुझे, मैं निराशावादी नहीं हूँ। मुझे लगता है इस देश की जनता ज़रूर संवैधानिक लोकतंत्र और सेकुलरिज्म के पक्ष में खड़ी होगी।
शुक्रिया उर्मिलेश, इसी पॉजिटिव नोट पे हम ये चर्चा ख़त्म करते हैं और अगले शनिवार फिर एक नए मुद्दे के साथ हम फिर से आपके साथ जुड़ेंगे। धन्यवाद। न्यूज़ क्लिक देखने के लिए धन्यवाद।